दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछूँ कि 2023 में कौन सा वो franchise business था जो आपको सबसे ज्यादा पसंद आया, किस franchise business ने बहुत तेजी से ग्रो किया, जिनके स्टोर्स डे बाय डे खुले और लोगों को एक प्रॉफिटेबल business opportunity दी। दोस्तों, ऐसे बहुत सारे बिजनेस होंगे, सैकड़ों बिजनेस होंगे या फिर हजारों भी हो सकते हैं। आपको कौन सा नाम याद आ रहा है, आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, और क्यों अच्छा लग रहा है वो आपको बिजनेस, आप मुझे ये भी बताइएगा। जिसका भी कमेंट मुझे सबसे अच्छा लगेगा अगले वीडियो में हम उन्हें शाउट आउट जरूर करेंगे। तो दोस्तों, कोविड के बाद 2023 का साल सबसे अच्छा साल रहा है, क्योंकि इस साल कोई भी महामारी का प्रकोप नहीं रहा और देश की अर्थव्यवस्था भी बहुत तेजी से आगे बढ़ी है और बहुत सारे नए नए स्टार्टअप्स आए, बहुत सारी नई नई Franchise opportunities आई। और मैं doctor Ashish Agarwal, founder of franchise Batao, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं वो बेहतरीन 10 Franchise opportunities जिन्होंने 2023 में धमाल मचाया। आखिरकार वो कौन से बिजनेस हैं, उनकी Franchise आपको कैसे मिलेगी, उनकी इन्वेस्टमेंट क्या है, इन सभी चीजों की जानकारी आज आपको मिलने वाली है इस वीडियो में। तो बिना स्किप किए ये पूरा वीडियो देखिएगा, क्योंकि 10 के 10 फ्रेंचाइजीज बेहतरीन फ्रेंचाइजी है। 2023 में जिन्होंने अच्छा किया, 2024 में शायद ये और अच्छा करेंगी और आपके लिए एक अच्छी business opportunity भी हो सकती है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बटन जरूर दबा दीजिएगा। तो आइए जानते हैं कौन सी है वो बेहतरीन 10 फ्रेंचाइजीज जिन्होंने 2023 में मचाया धमाल, अब 2024 में करेंगी कमाल। इस श्रेणी में सबसे पहली जो फ्रेंचाइजी है जो मेरी भी फेवरेट है और ये 2023 से नहीं, 2023 से पहले कई सालों से बहुत बढ़िया काम कर रही है। हम इसका नाम बताएं इससे पहले मैं आपको डिस्क्लेमर देना चाहूंगा, इन सभी 10 फ्रेंचाइजीज के लिए आप किसी की भी फ्रेंचाइजी लें इससे पहले आप अपनी रिसर्च पूरी जरूर करें और साथ ही साथ कहीं पर भी ऑनलाइन पेमेंट करने से पहले पूरी सतर्कता बरतें, कहीं आप किसी फ्रॉड के शिकार ना हो। आज का ये वीडियो हम सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज से बना रहे हैं। तो आइए जानते हैं वो कौन सी पहली फ्रेंचाइजी है। ये पहली फ्रेंचाइजी Lenskart की। जी हाँ दोस्तों, चश्मों की। आपने Lenskart के शोरूम अपने आसपास देखे होंगे और Lenskart के फाउंडर पीयूष बंसल जी को आपने जरूर देखा होगा शार्क टैंक पर। जी हाँ दोस्तों, जितने डायनेमिक पीयूष बंसल जी हैं उतना ही डायनेमिक है Lenskart का बिजनेस मॉडल भी। Lenskart पर आप इनकी फ्रेंचाइजी लेकर भी जुड़ सकते हैं और अपनी प्रॉपर्टी को लीज आउट करके भी जुड़ सकते हैं। मतलब आपकी अगर किसी प्राइम लोकेशन पर प्रॉपर्टी है तो भी आप Lenskart को let out कर सकते हैं और Lenskart वहां पर कंपनी स्टोर खोल सकता है। लेकिन अगर आप इनकी फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं तो आपको यह भी पता होना चाहिए आपको जगह कितनी चाहिए। कम से कम 400 से 500 स्क्वायर फीट की जगह चाहिए होगी, जो कि एक प्राइम लोकेशन पर होनी चाहिए जहां पर कि आपके टारगेटेड ऑडियंस हो।
जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर अगर आप देखेंगे पूरे Lenskart की फ्रेंचाइजी लेने के लिए जो आपका कंप्लीट इन्वेस्टमेंट आएगा, जो आपका कैपेक्स लगने वाला है, वो तकरीबन कम से कम 25 लाख रुपए लगेगा। बाकी डिपेंड करेगा आप कितना बड़ा स्टोर ओपन कर रहे हैं। हो सकता है कि 50 लाख भी लगे या 1 करोड़ भी लगे, वो कंप्लीटली डिपेंड करता है आपके स्टोर साइज के ऊपर। अगर मैं बेयर मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करूं तो इस 25 लाख रुपए में आपका सॉफ्टवेयर लाइसेंस और फ्रेंचाइजी फी भी आ गई, इंटीरियर, ब्रांडिंग, आपके इक्विपमेंट्स, आपके स्टाफ ट्रेनिंग और आपके जो अदर इक्विपमेंट आते हैं आई टेस्टिंग के, वो सब चीज़ें आ गई। मतलब 25 लाख रुपए में स्टॉक से लेकर इंटीरियर और एवरीथिंग लगाकर आपका स्टोर ओपन हो जाता है। आपका जो प्रॉफिट मार्जिन रहता है वो profit margin, average profit margin 30% रहता है, जिसमें कि कॉन्टैक्ट लेंसेज में थोड़ा कम होता है, जो प्रिस्क्राइब्ड फ्रेम्स होते हैं उसमें थोड़ा ज़्यादा होता है। कंपनी के ऑफर्स भी लगातार चलते रहते हैं। आपके इनबॉक्स पर और व्हाट्सएप पर भी कई बार आपको Lenskart के ऑफर आते होंगे। तो आप अपने शहर में Lenskart की फ्रेंचाइजी अगर ऑप्ट करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया जाएगा, सीधा Lenskart की वेबसाइट पर जाकर अप्लाई करिए। फिर मैं कह रहा हूं लिंक सिर्फ और सिर्फ आपकी जानकारी के लिए दिया गया है। आप कोई भी पेमेंट करने से पहले कंपनी की पूरी जांच पड़ताल अपने लेवल पर जरूर कर ले। Franchise batao किसी भी तरीके से फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस के लिए जिम्मेदार नहीं है। तो दोस्तों, पहला मैंने आपको बताया Lenskart, जो एक बेहतरीन बिजनेस मॉडल रहा 2023 में। दोस्तों दूसरा जो बिजनेस मॉडल है वो आज का नहीं है, 75 साल से ज़्यादा पुराना बिजनेस, गुजरात से शुरू हुआ है ब्रांड जो आज हर किचन में है। कोई भी घर इस ब्रांड के बिना पूरा नहीं होता है। और दोस्तों ये ब्रांड है amul. जी हाँ दोस्तों, amul का कोई ना कोई प्रोडक्ट तो आप यूज़ कर ही रहे होंगे। दूध, दही, घी, आइसक्रीम, चॉकलेट्स और ना जाने कितने प्रोडक्ट्स amul के हैं। और ऐसे ही बहुत सारे प्रोडक्ट्स जो आपके किचन में डे टू डे यूजेस में आते हैं। और अगर आप amul के साथ जुड़ना चाहते हैं, amul की फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं, तो amul आपको बहुत ही लो इन्वेस्टमेंट में फ्रेंचाइजी दे रहा है। दोस्तों amul का जो प्रेफर्ड आउटलेट होता है जो 100-120 स्क्वायर फीट का होता है, जहां पर आपको मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स और आइसक्रीम मिलेंगी सिर्फ, वो आपको सिर्फ 2 लाख रुपए में स्टार्ट हो जाता है, जहां कंपनी की डिपॉजिट फीस होती है पच्चीस हजार रुपए, बाकी आपका इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट्स पे आता है और इंटीरियर और इक्विपमेंट्स पर आता है। जी हां दोस्तों, 2 लाख रुपए में आप amul प्रेफर्ड आउटलेट खोल सकते हैं। और अगर आप amul पार्लर खोलना चाहते हैं, जहां पर कि आपको आइसक्रीम के अलावा और भी काफी सारे प्रोडक्ट मिल जाएं, आपके प्रॉफिट मार्जिन भी बढ़ जाए और साथ ही साथ आपको ज्यादा स्कोप मिले प्रॉफिट कमाने का, तो दोस्तों आप amul पार्लर खोल सकते हैं। और इसके लिए जो इन्वेस्टमेंट आती है वो कंप्लीट इन्वेस्टमेंट 6 लाख रुपए की होती है, जिसमें आपका इंटीरियर भी है, जिसमें आपके इक्विपमेंट्स भी हैं और कंपनी की जो फीस होती है वो होती है पचास हजार रुपए। आप amul डॉट कॉम की वेबसाइट पर जाकर डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं और कंपनी आपको स्वतः ही कॉन्टैक्ट करेगी आपके एरिया में अगर उनको amul पार्लर खोलने की ज़रूरत होगी तो। amul पार्लर आपको अपने शहर में हर जगह आसपास दिख जाएंगे।
यहाँ पर अगर हम बात करें रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की, चूंकि लागत कम है इसलिए रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है, लेकिन अगर हम बात करें कि पर मंथ आप कितना कमा सकते हो, तो आप छह लाख रुपए की लागत से हर महीने आसानी से तीस हज़ार रुपये से लेकर साठ हज़ार रुपये कमा सकते हो, अगर आपने सही लोकेशन चूज की है और आपके दुकान पर फुटफॉल सही रहता है तो। जी हाँ दोस्तों, दूसरी फ्रेंचाइजी थी जो 2023 में बहुत तेजी से ग्रो की है। तीसरी फ्रेंचाइजी कौन सी है? तीसरी फ्रेंचाइजी है ड्राई क्लीनिंग की, लॉन्ड्री बिजनेस की। लॉन्ड्री बिजनेस जो हम सोचते भी नहीं थे इंडिया में होगा कैसा, लोग अपने घरों में ही वॉशिंग मशीन में ही कपड़े धो लेते हैं। लॉन्ड्री बिजनेस में दमखम दिखाने वाली फ्रेंचाइजी है टम्बल ड्राई। जी हाँ दोस्तों, टम्बल ड्राई जिनके साढ़े सात सौ से ज़्यादा स्टोर पैन इंडिया में हैं, ढाई सौ सिटीज़ में इनके स्टोर हैं। बहुत तेजी से इस कंपनी ने पूरे इंडिया में एक बहुत बड़ा नाम बनाया है लॉन्ड्री बिजनेस में। और सबसे खास बात क्या है, इनकी आरओआई बहुत अच्छी है। आपको अगर हम बात करें एनुअल आरओआई की तो 80% से ज्यादा की एनुअल आरओआई है। दोस्तों अगर हम बात करें टम्बल ड्राई की तो as per tumble dry website इनके 95% स्टोर्स तीसरे महीने में ही प्रॉफिटेबल हो जाते हैं और 30% से अधिक फ्रेंचाइजी एक से दूसरा स्टोर लेती हैं, क्योंकि पहला स्टोर इनका जल्दी प्रॉफिटेबल हो जाता है और आरओआई इनकी अर्ली हो जाती है। और साथ ही साथ दोस्तों अगर हम कोविड के बाद की बात करें तो लॉन्ड्री इंडस्ट्री ने 40% से ज्यादा का ग्रोथ हासिल किया है। तो दोस्तों आपके लिए इस इंडस्ट्री में टम्बल ड्राई एक अच्छा नाम हो सकता है। तो दोस्तों अगर आपको टम्बल ड्राई की फ्रेंचाइजी लेनी है तो इसकी इन्वेस्टमेंट 25 लाख रुपए के आसपास रहती है और आसानी से आप इन्वेस्टमेंट को 1.5 ईयर से लेकर 2 ईयर्स के बीच में रिकवर कर लेते हो। अगर मंथली प्रॉफिट की हम बात करें तो कंपनी के अनुसार डेढ़ से दो लाख रुपए का प्रॉफिट आप आसानी से हर महीने एक्सपेक्ट कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, टम्बल ड्राई लॉन्ड्री बिजनेस में एक अच्छा नाम है, बड़ा नाम है, आप गूगल कर सकते हैं और बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। 2023 में बहुत तेजी से ग्रो किया और हम आशा करते हैं कि 2024 में भी टम्बल ड्राई ऐसे ही आगे बढ़ता रहेगा। दोस्तों आइए हम चलते हैं चौथे ब्रांड की तरफ। चौथा आखिरकार वो कौन सा ब्रांड है? दोस्तों यहां पर मैं आपको बता दूं, यहां पर मैं टॉप 10 में कोई रैंकिंग नहीं दे रहा हूं, सभी ब्रांड एक से बढ़कर एक ब्रांड है और अच्छे ब्रांड है। तो यहां पर जो फोर्थ ब्रांड की मैं आपसे बात करने वाला हूं वो ब्रांड है जेनरिक आधार। जी हां दोस्तों, जेनरिक आधार जिनके फाउंडर है अर्जुन देशपांडे जी। सिर्फ 16 साल की उम्र में इन्होंने इस ब्रांड की शुरुआत की इस सोच के साथ कि लोगों के दवाई के खर्चे को कम करना है। अगर किसी के घर में कंटिन्यूअस बीमारी आ जाए तो दवाई का खर्चा उन्हें बोझ ना लगे, किस तरीके से उसके इस बोझ को कम किया जाए, इसी सपने के साथ इन्होंने जेनरिक आधार की शुरुआत की। और इनका ये सपना देश के सबसे बड़े उद्योगपति रतन टाटा जी को इतना अच्छा लगा कि उन्होंने भी इस ब्रांड में इन्वेस्टमेंट किया। जी हां दोस्तों, Tata partner brand generic Aadhaar जो डे बाय डे ग्रो कर रहा है। जेनरिक आधार जहां पर कि लोगों को सस्ती मेडिसिन मिल रही है, जहां पर लोगों को एक अच्छा Business opportunity मिल रहा है। सिर्फ रोजगार ही नहीं दे रहे हैं बल्कि लोगों को Business opportunity भी दे रहे हैं। लो इन्वेस्टमेंट में पूरा बिजनेस शुरू हो जाता है। सिर्फ एक लाख रुपए की Franchise फीस, इंटीरियर और प्लस थोड़े से स्टॉक के साथ आप जेनरिक आधार की Franchise ले सकते हैं और महीने का आसानी से तीस हजार से लेकर साठ सत्तर हजार तक कमा सकते हैं। तो दोस्तों एक अच्छी आरओआई वाला बिजनेस है जेनरिक आधार। इसका कंप्लीट वीडियो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं और इनकी Franchise के लिए आप सीधा जेनरिक आधार से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अब आइए बढ़ते हैं अपने पांचवें बिजनेस की तरफ जो 2023 में तेजी से ग्रो किया। दोस्तों जहां पर कोविड के समय में कोचिंग और स्कूल इंडस्ट्री बहुत डाउन चली गई थी और खासकर हम बात करें प्ले स्कूल की तो प्ले स्कूल का तो बहुत ही बुरा हाल हो गया था। लेकिन दोस्तों विपरीत समय में भी जिसने अच्छा परफॉर्म किया उस ब्रांड का नाम है सैंडफोर्ड प्री स्कूल। जी हाँ दोस्तों, जो पिछले 13-14 सालों से बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है, 2023 में भी उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। तीन कंट्रीज में, जी हाँ दोस्तों, सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि तीन कंट्रीज में 250 से ज़्यादा ब्रांचेज है सैंडफोर्ड प्री स्कूल की, 70 से ज़्यादा अवार्ड्स इनको मिले हुए हैं। अगर हम बात करें इनके Franchise मॉडल की तो ये एक सक्सेसफुल Franchise मॉडल है जहां पर कि आपको हाई रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिलता है। दोस्तों अगर हम बात करें इनके Franchise मॉडल को तो एक सक्सेसफुल Franchise मॉडल है। सक्सेसफुल Franchise मॉडल होने के साथ साथ हाई आरओआई मॉडल है और 360 डिग्री सपोर्ट सिस्टम है इनका। जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानना चाह रहे हो इन्वेस्टमेंट कितना आएगा तो मैं आपको बता दूं, आपको सैंडफोर्ड प्री स्कूल की Franchise लेने के लिए कम से कम 2500 स्क्वायर फीट जगह आपके पास होनी चाहिए, जहां पर कि आपको 23 लाख से लेकर 25 लाख रुपए तक का इन्वेस्टमेंट आएगा। और आप आरओआई की बात करें तो 60% से लेकर 80% तक की आरओआई आप इनकी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और अगर हम बात करें सपोर्ट की तो कंपनी की तरफ से आपको इनिशियली आपको स्कूल खोलने में सपोर्ट मिलता है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में सपोर्ट मिलता है, एकेडमिक पूरा सपोर्ट आपके पास रहता ही रहता है, आपको रिक्रूटमेंट एंड ट्रेनिंग सपोर्ट रहता है, मार्केटिंग सपोर्ट मिलता है, logistic support, quality control support और साथ ही साथ चूंकि मार्केटिंग करनी है और आपको सिस्टम बना के रखना है तो IT support भी मिलता है। तो सैंडफोर्ड एक अच्छा नाम है जिसने 2023 में काफ़ी ग्रो किया और 2024 में और भी तेजी से ग्रो करेगा। तो आप अगर प्री स्कूल खोलने में इंटरेस्टेड हैं तो सैंडफोर्ड एक बेहतरीन नाम हो सकता है। जानते हैं अपनी सिक्स्थ Franchise के बारे में जो अगेन एजुकेशन से है। जी हाँ दोस्तों, एक ऐसा ब्रांड जिन्होंने कोविड के बाद एक ऐसी opportunity दी लोगों को जिनसे कि बहुत ज़्यादा फायदा हुआ लोगों को। वो लोग जो ऐसा स्किल डेवलपमेंट कोर्स करना चाहते थे बिना पैसे के, बिना पैसे दिए, जहां पर कि उन्हें जॉब की गारंटी मिल जाए, एक आश्वासन मिल जाए कि जॉब मिलेगी मिलेगी, और अगर जॉब ना मिले तो उनको पैसे ना देने पड़े। तो ऐसा ही एक ब्रांड है dmsteps, digital marketing steps, जहां पर कि डिजिटल मार्केटिंग एजुकेशन दी जाती है। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से ये कोर्स कराया जाता है और postpaid digital marketing course India में पहली बार, जहां पर आपको ये आश्वासन दिया जाता है कि आपको केवल एडमिशन फीस देनी है, जो कंप्लीट फीस है वो आपको तब देनी है जब आपकी जॉब लग जाए। अगर जॉब लगे तो फीस दें, नहीं तो आपको कोई फी पे करने की जरूरत नहीं है। आपने बहुत बार सुना होगा 100% मनी बैक गारंटी या फिर हम आपको 100% जॉब लगा कर देंगे, लेकिन dmsteps क्या कहता है, आपको जॉब लगेगी तभी पैसा देना, अगर जॉब ना लगे तो पैसा ही मत देना, तो गारंटी की तो बात ही नहीं रही। आपको केवल जो किट मिलेगी उस किट के पैसे देने हैं और एग्जाम के पैसे देने हैं। कोई भी ट्यूशन फीस आपको पे नहीं करनी है। ट्यूशन फीस आपको इंस्टॉलमेंट में अपनी सैलरी में से पे करनी है। तो दोस्तों dmsteps के इस पोस्टपेड डिजिटल मार्केटिंग कोर्स की वजह से बहुत सारे लोगों ने इसको पसंद किया और इनकी फ्रेंचाइजीज आठ शहरों में खुली और बहुत सक्सेसफुली चल रही हैं। तो आप भी अगर चाहें तो इनकी फ्रेंचाइजी लेकर लोगों की सेवा भी कर सकते हैं और अपने लिए एक अच्छी Income opportunity भी कमा सकते हैं। आरओआई की बात करें तो अर्ली आरओआई हो सकता है थोड़ी लेट आए, क्योंकि इनिशियली आपको इन्वेस्टमेंट लगाना पड़ेगा। कब तक? जब तक लोगों का पहला बैच की जॉब ना लग जाए। तो पहले चार से छह महीने आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा और उसके बाद आपकी आरओआई आना शुरू होगी, तो बहुत जल्दी आप प्रॉफिटेबल भी हो जाओगे। बारह महीने से लेकर चौबीस महीने में आपको कंप्लीट आरओआई आती है और साथ ही साथ आने वाले समय में बेहतरीन opportunity है, क्योंकि सारा बिजनेस ही ऑनलाइन है। आइए फटाफट से जानते हैं सातवां आखिरकार वो कौन सा बिजनेस है जो धमाल मचाने वाला है आने वाले समय में और 2023 में बड़ी तेजी से ग्रो किया। दोस्तों ये बिजनेस sukhchai का। जी हाँ दोस्तों, sukhchai, सुख वाली चाय, दिल्ली बेस्ड ये ब्रांड जिनके फाउंडर सुखबीर ओबराय जी एक बहुत ही डायनेमिक पर्सनैलिटी हैं। एक बड़ी एमएनसी से नौकरी छोड़कर इन्होंने sukhchai ब्रांड की शुरुआत की, सिर्फ इस सोच के साथ कि लोगों को अच्छा खाना परोसना है, लोगों को एक आ, फील देना है कैफे का। इसी सोच के साथ नॉर्थ दिल्ली से इन्होंने अपना पहला आउटलेट शुरू किया और कंपनी के आठ आउटलेट इन्होंने कंपनी के ही पैसे से शुरुआत की, कोई फ्रेंचाइजी नहीं दी। कंपनी के सक्सेस से ही इन्होंने एक से दो, दो से चार और चार से आठ आउटलेट की शुरुआत की। पंजाबी बाग क्लब और खाटू धाम में भी आपको इनके आउटलेट देखने को मिल जाएंगे और अब ये तेजी से ग्रो कर रहे हैं, आपको फ्रेंचाइजी opportunity दे रहे हैं ताकि आप भी अपने शहर में इनकी एसओपी को अपना सके, इनके प्रोडक्ट्स को लेकर जा सके और लोगों को एक अच्छा टेस्टी खाना एक बेहतरीन प्राइसिंग में दे सके और अपने लिए भी एक अच्छा प्रॉफिट कमा सके। इन्वेस्टमेंट की अगर हम बात करें तो साढ़े तीन लाख रुपए फ्रेंचाइजी फीस के साथ sukhchai का जो सबसे छोटा मॉडल होता है बारह से पंद्रह लाख रुपए में स्टार्ट कर सकते हैं। बाकी डिपेंड करता है कि आप कितना एरिया में आप कितना बड़ा स्टोर खोलना चाहते हैं, उसी के हिसाब से इन्वेस्टमेंट बढ़ता चला जाएगा। तो आप इसकी जानकारी आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर से ले सकते हैं और आप अपने शहर में sukhchai स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये सातवां बिजनेस था। अगर हम आठवें बिजनेस की बात करें, डेजर्ट का बिजनेस, मीठे का बिजनेस, खाने के बाद हिंदुस्तान में मीठा ना हो ऐसा तो हो नहीं सकता। तो दोस्तों अगर आपको मीठा चाहिए तो वेफचा आइए, द यूरोपियन डेजर्ट कैफे, जहां पर कि आपको सिर्फ वेफल्स ही नहीं, वेफल्स के साथ साथ भी बहुत सारी अलग अलग डिजर्ट्स दी जाती हैं। पटना से शुरू हुए इस ब्रांड ने कई शहरों में अपने स्टोर 2023 में बहुत तेजी से खोले और 2024 में और भी तेजी से एक्सपेंशन करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, यहां पर मैं आपको बता दूं, इनका जो बिजनेस मॉडल है सिर्फ 8 लाख से शुरू हो जाता है। सिर्फ 8 लाख रुपए में आप वेफचा का क्योस्क आउटलेट खोल सकते हैं और इनकी आरओआई भी कंपनी कहती है कि 9 महीने से 12 महीने में आसानी से आ सकती है। तो अगर आप इंटरेस्टेड है वेफचा के बारे में जानने के लिए तो पूरा वीडियो Franchise Batao चैनल पे आया हुआ है, आप देखिएगा जरूर और बताइएगा कि ये ब्रांड आपको कैसा लगा। जी हाँ दोस्तों, ये था हमारा आठवां बिजनेस जो 2023 में तेजी से ग्रो किया और 2024 में धमाल मचाने वाला है। अगर हम बात करें नाइन्थ उस बिजनेस की जिसकी ग्रोथ बहुत अच्छी रही है 2023 में, वो है दोस्तों ajmera fashion. सूरत का वो ब्रांड जिसने हजारों महिलाओं को घर बैठे रोजगार दिया है, जिसने हजारों महिलाओं की जिंदगी का स्तर सुधारा है। 2023 में इन्होंने शुरुआत की अजमेरा ट्रेंड्स की, और अजमेरा ट्रेंड्स जिनका कि ट्रेंड कई सालों से चल रहा था, जब इन्होंने अजमेरा ट्रेंड्स की फ्रेंचाइजी की शुरुआत की तो लोगों ने आगे बढ़ चढ़कर इसमें उत्साह दिखाया और जगह-जगह अजमेरा ट्रेंड्स के स्टोर खुलने लगे। और सबसे अच्छी बात क्या, क्योंकि ये सूरत की लीडिंग साड़ी मैन्युफैक्चरर ब्रांड है, इनके फाउंडर अजय अजमेरा जी का कहना था कि जो इनके प्रोडक्ट हैं वो एंड कंज्यूमर तक सस्ते पहुंचे और बेहतरीन क्वालिटी के साथ पहुंचे, और इसी सोच के साथ इन्होंने अजमेरा ट्रेंड्स की शुरुआत की। तो अजमेरा ट्रेंड्स में आपको हर तरीके के women wear product at affordable pricing मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, इसी वजह से ग्राहकों को यह ब्रांड बड़ा पसंद आया, ग्राहकों ने, आ, बढ़ चढ़कर यहां पर उत्साह दिखाया और बहुत जल्दी इनके आउटलेट्स प्रॉफिटेबल होने लगे। इनका जो मिनिमम मॉडल है वो 12 से 15 लाख रुपए का है, जहां पर आपको केवल साड़ी का बिजनेस करने को मिलेगा। और अगर हम बात करें, अगर आप कंप्लीट एक शोरूम खोलना चाहते हो तो आप अजमेरा ट्रेंड्स का कंप्लीट शोरूम भी 50 से 60 लाख रुपए में स्टार्ट कर सकते हो। इनका कंप्लीट बिजनेस मॉडल का अगेन मैं कहूंगा वीडियो हमारे चैनल पे आप देख सकते हो, और आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमसे कनेक्ट भी कर सकते हो। और अगर हम बात करें आरओआई की, तो आसानी से 18 से 24 महीने में आपको आरओआई आ जाती है। यहां पर आपका जो प्रॉफिट मार्जिन रहता है वो 30% से लेकर 50% के बीच में रहता है, डिपेंड करता है अलग-अलग प्रोडक्ट्स के ऊपर। तो दोस्तों ये था हमारा नाइन्थ बिजनेस मॉडल। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में टॉप 10 फ्रेंचाइजीज ऑफ 2023 में जो आपका लास्ट बिजनेस है जो मैं आपको बताने वाला हूं वो है ग्रोसरी स्टोर का, मॉडर्न किराना स्टोर का बिजनेस। मॉडर्न किराना स्टोर में nvshoppe ने बहुत अच्छा काम किया है। 2023 में हिंदुस्तान में जगह-जगह इन्होंने आउटलेट्स खोले हैं, लोगों को एक business opportunity दी है लो इन्वेस्टमेंट में, बिना फ्रेंचाइजी फीस के लोगों को बिजनेस दे रहे हैं, जहां पर कि प्रॉफिट मार्जिन भी अच्छा दे रहे हैं और साथ ही साथ क्वालिटी प्रोडक्ट लोगों तक पहुंचा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप 300 स्क्वायर फीट का मिनी मॉडल इनका फ्रेंचाइजी लेते हैं तो 8 से 9 लाख रुपए में आपका बिजनेस स्टार्ट हो जाता है, जहां पर कि 4 से 5 लाख रुपए का स्टॉक होता है, रेस्ट आपका इंटीरियर सिस्टम, बाहर का बोर्ड, इन सब चीजों में आपका खर्चा लग जाता है।
ये कंपनी कहती है कि आप ग्रोसरी स्टोर में जहां पर कि लो मार्जिन होता है, आपको पता है कि ग्रोसरीज में मार्जिन बहुत ज़्यादा नहीं होता है, वहां पर भी आप आसानी से 12 से 18 महीने में अपनी कैपिटल इन्वेस्टमेंट रिकवर कर लेते हो और ऐसा बहुत सारे स्टोर्स कर रहे हैं। तो आप अगर इनके बारे में जानकारी चाहते हैं डायरेक्टली nvshoppe जाकर मिल सकते हैं। आप गूगल पर सर्च करिए कि आपके आसपास nvshoppe का कौन सा स्टोर है, वहां पर जाकर देखिए कि आपको ब्रांडेड प्रोडक्ट डिस्काउंट पर मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं, आपको कैसा फील आता है इनके स्टोर्स पर जाकर। आप अपने कमेंट्स किसी भी बिजनेस के बारे में कमेंट्स बॉक्स में शेयर जरूर करिएगा ताकि लोगों को सही जानकारी मिल सके। जी हाँ दोस्तों, ऐसे ही जबरदस्त business opportunities में लेकर आता रहूंगा Franchise Batao में। 2023 का साल हमारे लिए बेहतरीन रहा। एक के बाद एक कई सारे हम लोगों ने इवेंट्स किए, बहुत सारे लोगों को बिजनेस दिलाया, बहुत सारे लोगों को प्रॉफिट भी हुआ। ऐसा भी हुआ कुछ लोगों के बिजनेस नहीं चले, क्योंकि दोस्तों बिजनेस सिर्फ ब्रांड पे डिपेंडेंट नहीं होता है। ब्रांड के अलावा आपकी लोकेशन, आप कितना रेगुलर उस बिजनेस पे ध्यान दे रहे हो और साथ ही साथ आपका बिहेवियर, बहुत सारी चीजें हैं। एक बिजनेस को चलाने के लिए एक पॉइंट नहीं होता है, बहुत सारी चीजें होती हैं। तो अगर आपको लगता है कि आप भी कोई नया बिजनेस करना चाहते हैं या अपने बिजनेस को फ्रेंचाइजिंग मोड पर लेके जाना चाहते हैं तो एक बार मिलिए जरूर Franchise Batao से, ताकि आप सही डिसीजन ले सके, वाइज डिसीजन ले सके, अपनी पूंजी खराब ना करें, अपना समय खराब ना करें। अगर आप बिजनेस में आना चाहते हैं वाइजली आएं और पूरी मेहनत के साथ आएं, ताकि आप जिंदगी में हमेशा आगे बढ़ें, तरक्की करें। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि नया साल भी आपके लिए खूब तरक्की लेकर आए, आपका धन वैभव आगे बढ़े और जीवन में आप हमेशा खुशहाल रहें। देखते रहिए Franchise Batao मेरे साथ हैं डॉक्टर आशीष अग्रवाल के साथ। जय हिंद, जय भारत।